नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। सबसे ज्यादा लड़ाई आज किस बात पे है? Baby Doge coin प्राइस क्यों गिर रहा है, और दूसरा केवल एक एक्सचेंज पर लिस्टिंग होगी, पांच पर नहीं होगी। ये सब हमारे Telegram, क्यों हमारा Telegram तो सब, सब वो कहता है ओपन ग्रुप है, तो कोई भी आके कुछ भी अपना मत यहाँ पर रख सकता है, तो उसी में रखा जा रहा है। नहीं नहीं एक ही पे एक्सचेंज पे लिस्टिंग होगी, कोई कहता पांच पर होगी। चलो थोड़ा सा क्लियर मैं भी करके देखता हूं, अगर मेरी बात आपको समझ में आ जाए तो। बाकी और कोई टॉपिक नहीं है, केवल और केवल baby doge का ही टॉपिक है, क्योंकि आपने इतने ज़्यादा Telegram पर भसड़ मचा रखे, यही कहूँगा कि baby doge, baby doge और baby doge. चलो हम भी उसी पे बात करते हैं, और किसी का बात करने का कोई फायदा भी नहीं है। अगर ये जानकारी थोड़ी अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। चलो बात करता हूं कि पांच पे लिस्टिंग होगी या एक पर लिस्टिंग होगी। पहले इसी टॉपिक को क्लियर कर लेते हैं, बात की बातें बाद में देखेंगे। सब baby doge ने आज से तीन दिन पहले एक ट्वीट किया, मैं स्क्रीनशॉट भी दूंगा और जो लिखा है वो भी आपको समझाता हूं। तो उसमें पहला ट्वीट था, a top five exchange will be listing next week. Baby Doge बीच में है, वो मैंने छोड़ दिया, ठीक है। तो अब इस लाइन का मतलब क्या है, शुद्ध हिंदी अगर मतलब है तो इसका यह है कि साहब पांच, अ, एक्सचेंज अगले हफ्ते सूचीबद्ध किए जाएंगे। इसका अगर हिंदी अनुवाद अगर आप चाहते हो तो यह है कि साहब पांच एक्सचेंज अगले हफ्ते सूचीबद्ध किए जाएंगे। तो साहब इसमें एक का तो कोई मतलब ही नहीं, यहां तो सीधा सीधा पांच का ही मतलब निकलता है इस लाइन का अगर सीधा सीधा। अब यहां जो सबसे ज्यादा क्या है, ये जो ए लगा हुआ है ना, इस ए की वजह से इतना कंफ्यूजन पैदा हो गया है कि लोग बिल्कुल भी नहीं समझ पा रहे कि ये पांच है या एक है। तो मेरे भाई इस ए को इस पूरे सेंटेंस के हिसाब से देख के चलिए, ना कि इस ए को सेंटेंस से अलग कीजिए, ऐसा मत कीजिए। तो भाई यहां पर तो बात पांच की ही निकल के आ रही है और वो वन बाई वन होंगे, ना कि एक ही टाइम पर एक ही समय पर, ठीक है। अब इसका मैं दूसरा एक और देता हूं आपको। ये दो दिन पहले का ट्वीट है baby doge के ट्विटर हैंडल पर ही, स्क्रीनशॉट भी साथ में है। इस पर है top five exchange on the horizon. तो इसमें क्या है, यहां पर भी टॉप फाइव एक्सचेंज का ही है कि भाई उनकी लाइन में टॉप फाइव एक्सचेंज हैं। अब भाई टॉप फाइव, टॉप फाइव ही तो आ रहा है, यहां एक का तो कहीं कोई मतलब ही नहीं है। अब हां ये जरूर है कि भाई ये लिस्टिंग होगी तो वन बाई वन होगी, ऐसा नहीं है कि एक साथ एक ही टाइम पर पांचों की लिस्टिंग होगी। तो उसमें से पहला Kucoin आपके सामने आ चुका है, अठारह तारीख से इसकी ट्रेडिंग शुरू हो जाएगी और डिपॉजिट इसका आज से ही शुरू हो गया है। तो यह है साहब यहां पर आपकी पूरी कहानी। अब मेन चीज है, देखिए ये जो पांच एक्सचेंज हैं, ये डिपेंड करता है आपके एक्सचेंज सॉरी डेवलपर के ऊपर और इन एक्सचेंजों के ऊपर कि वो उनको कब और कैसे कैसे लिस्ट करते हैं। बेशक इन्होंने कहा है कि भाई हम इस हफ्ते में जो है पांच एक्सचेंज लिस्टिंग करेंगे, मे भी किसी में कोई थोड़ा बहुत अगर टेक्निकल प्रॉब्लम आती है या कोई फॉर्मेलिटी पूरी नहीं हो पाती है तो हो सकता है कि डिले हो जाए। भाई ये तो देखिए उन्होंने कहा है तो हमने भी वही पढ़ा है और वही आपको बताया है और वही आप लोग भी पढ़ रहे हैं। लेकिन अब डिपेंड करता है भाई डेवलपर के आगे अगर कोई दिक्कत आई या कोई भाई और प्रॉब्लम हुई, उन्होंने एक आध एक्सचेंज लिस्टिंग मान लीजिए टाल दी, तो उसमें भाई कोई कुछ नहीं कर सकता, वो हो सकता है आगे हो। लेकिन हाँ, जो ये सारा का सारा माजरा है वो है फाइव एक्सचेंज लिस्टिंग का, ना कि किसी एक एक्सचेंज लिस्टिंग का। अब ये करें या ना करें ये डेवलपर और एक्सचेंज के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन जो सामने है वही चीज हम आपको क्लियर कर रहे हैं। कैसा KuCoin जो आज आपका सामने आ गया है कि एक एक्सचेंज तो सामने आ गया, अब रह गए अभी चार, और इनके अकॉर्डिंग देखिए साहब मैं अभी भी कह रहा हूं इनके अकॉर्डिंग जो इन्होंने लिखा है, ठीक है। अब इन्होंने जो है KuCoin की जो बात की तो देखो KuCoin छोटा एक्सचेंज नहीं है, अभी वॉल्यूम के हिसाब से अगर देखा जाए तो थर्ड नंबर पर आता है और इसके पास लगभग 27 मिलियन यूजर हैं। तो देखिए यूजर तो बहुत हैं। अब यहां डिपेंड करता है कि भाई baby doge का प्राइस क्यों गिर रहा है। baby doge का प्राइस गिरने का देखिए सब एक ही कारण है, एक तो मार्केट में अभी वो कहते हैं कि कई बार किस्मत ही खराब होती है, तो करा क्या जाए कि भाई कुछ इंडियन हैं जो क्या करें मीम कॉइन्स में पैसा लगा के बैठे हैं, जब भी सोचते हैं कि कुछ अच्छा होने वाला है तभी मार्केट में एक डाउनफॉल कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत शुरू हो जाता है। अब यहां पर जैसे ही आपका ये KuCoin की बात निकल के आई लिस्टिंग की, वैसे ही बीटीसी ने थोड़ा सा नीचे को जाना शुरू कर दिया। बीटीसी फिलहाल जो है उनतीस हजार पांच सौ डॉलर पर ट्रेड कर रहा है, बहुत ज्यादा नहीं गिरा है लेकिन पांच सौ डॉलर तो फिर भी नीचे आया है और उसका इंपैक्ट आपको पूरी मार्केट पे दिखाई भी दे रहा है। तो कहीं ना कहीं ये जो KuCoin पर जो लिस्टिंग की बात निकल के आई, थोड़ा सा इंपैक्ट इसका और थोड़ा सा क्या हो गया कि प्रॉफिट बुकिंग हो गई। क्या था देखिए हाइप तो बहुत पहले से बनी हुई है, ऐसा नहीं कि हाइप नहीं बनी हुई। और ये बात मैंने आपको कही भी थी कि भाई आप जीरो किलिंग पर फोकस मत कीजिए, आप प्रॉफिट पर फोकस कीजिए, क्योंकि ये कोई नया टोकन नहीं है, ये पुराना है और सत्रह लाख से ज्यादा लोग इसको लेके बैठे हैं। तो आप ये कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि साहब हम नहीं प्रॉफिट बुक करेंगे तो कोई दूसरा भी नहीं करेगा। भाई साहब आप करो ना करो, दूसरा तो करेगा। वही चीज इसमें हो गई कि उन्होंने हाइप का यह फायदा उठा लिया और कहीं ना कहीं अभी जो आप देख रहे हैं वो प्राइस थोड़ा सा नीचे आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन टेंशन की बात नहीं है। मैंने तो अभी भी आपसे कह रखा है, बेशक अभी baby doge का प्राइस 34 की सीरीज में चल रहा है, मैंने आपको 38 की सीरीज अपनी बता रखी है। मैं तो 38 की सीरीज तक ऊपर नहीं जाएगा तब तक प्रॉफिट नहीं लूंगा, क्योंकि मुझे पता है कि मेरा टारगेट 38 की सीरीज से ऊपर का है। अब वो इन पांच लिस्टिंग में जाए या binance लिस्टिंग पे जाए, लेकिन मैं उससे पहले प्रॉफिट नहीं लूंगा क्योंकि मेरा टारगेट नहीं बन रहा है।
देखो टारगेट सेट किया है नहीं किया वो तो नहीं पता, लेकिन मैं तो देखिए एक टारगेट सेट कर लेता हूँ, हाँ मुझे उस टाइम पर जाके इतना प्रॉफिट लेना है, फिर बेशक उसके ऊपर चला जाए। लेकिन मेरा अभी जो टारगेट है वो भाई 38 का तो है कम से कम, इससे ऊपर जितना भी जाता है वो एक अलग बात है। तो मैं अभी वेट करना ही पसंद करूंगा, मैं कोई पैनिक सेलिंग नहीं कर रहा हूं, बेशक प्राइस नीचे जा रहा है इसका जाने दीजिए। आप अपने हिसाब से देख सकते हैं कि आपने टारगेट क्या सेट किया है। अगर कोई टारगेट सेट है तो ठीक है, वरना तो आप अपने हिसाब से इसमें देख सकते हैं जो भी है। लेकिन इसमें क्या है कि प्लस पॉइंट भी है। यहां पर क्या हो रहा है, जो आपकी ये बाइंग सेलिंग जो होगी ना, इससे क्या होगा, जो नेक्स्ट मंथ जो आने वाला है, यानी कि महीना, मई का महीना जो आएगा, उसमें देखिएगा मैसिव बर्निंग का आपको एक रिकॉर्ड मिलेगा। वो इसलिए मिलेगा कि ये जो बाइंग सेलिंग हो रही है, यहां पर जो आप ये हाइप देख रहे हैं, थोड़ा पंप डंप देख रहे हैं, इसका इंपैक्ट भी कहीं ना कहीं बर्निंग पे आता है, क्योंकि जो एक सर्टेन अमाउंट हर ट्रांजैक्शन का बर्न होता है, तो वो बर्न जितना ज्यादा होगा उसका रिकॉर्ड देखिए आपको 30 तारीख के बाद मालूम पड़ जाएगा। तो मुझे ये पता है कि इस महीने भाई साहब जबरदस्त बर्निंग का रिकॉर्ड आएगा और जिसकी हाइप बनी हुई है, ट्रेंडिंग में है। तो इस हिसाब से देखिए एक प्लस पॉइंट तो निकल के आएगा अगले महीने कि इसकी बर्निंग जबरदस्त हो गई है। लेकिन हमें तो साहब यहां पर क्या है कि जीरो किल करने से मतलब है, कि वो सबका तो वही है कि जीरो किल होना चाहिए। तो मेरे भाई मैं आपको वो पहले ही बता चुका हूं कि जीरो किल इतना आसान नहीं होता है। जीरो किल करने के लिए भाई उतना वॉल्यूम चाहिए, अगर उतना वॉल्यूम आता है तो 100% जीरो किल होगा। अब यहां रह गई बात कि अभी तो एक ही एक्सचेंज की लिस्टिंग हुई है, अभी तो इनके अकॉर्डिंग जो इन्होंने ये लिखा है उसके अकॉर्डिंग अभी 4 एक्सचेंज और बाकी हैं। अब उन 4 एक्सचेंजों में कौन सा और पहले आता है, तो अब वो स्टेप बाय स्टेप देखिए देखना पड़ेगा, उसी के हिसाब से इसकी हाइप भी क्रिएट होती रहेगी और डाउन भी होता रहेगा। देखिए प्रॉफिट बुकिंग तो होती रहेगी। अब यहां से क्या है, कुछ वेल्स की एंट्री अब होगी, क्योंकि अब बाइंग सेल में उसमें पहुंच गया है, बाइंग वाली रेंज में 34 की सीरीज, 33, 34 या 32, ये क्या है, ये बाइंग सीरीज है। इस सीरीज में जो भी पहुंचेगा तो वहां पर देखिए बाइंग जरूर होगी। तो ये 32 से लेकर 34 की सीरीज ऐसी है जहां पर इसकी बाइंग होनी होनी है। तो यहां से क्या है कि फिर थोड़ा सा ये स्पाइक मारेगा और अगले एक्सचेंज की वेट करेगा कि अगला एक्सचेंज कौन सा है। तो ये देखिए साहब आपको अब टाइम हो गया है, अब इसके बाद डे बाय डे आपको ये चीज़ें मालूम पड़ती जाएंगी, क्योंकि एक हफ्ते का इन्होंने बोला है अभी, तो अगर आगे बढ़ जाएगा तो जैसा अपडेट आएगा वो मैं आपको जरूर दूंगा। तो मुझे लगता है कि baby doge से लेके आपकी सारी अभी इसमें वो सारी शंकाएं दूर हो गई होंगी जो आप जिस बात पर Telegram ग्रुप पर लड़ रहे हो। बहुत से भाई लगे पड़े हैं इसी बात पे, केवल के एक पे होगी कि पांच पे होगी। केवल जो है अपने प्रॉफिट पर फोकस कीजिए। जिल जीरो किल जब होगा होगा तो आपका तो फायदा ही है ना। आपने एक पोर्टफोलियो अपना लॉन्ग टाइम भी छोड़ रखा है, जैसे हम हमेशा करते हैं कि भाई हमारे दो पोर्टफोलियो में लॉन्ग टाइम में पड़ा हुआ है, तो उसमें कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है मेरे भाई।
जो लॉन्ग टाइम वाला है उसको तो आप छेड़ नहीं रहे ना, आप तो जो ये प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं वो हमारा जो सेकंड पोर्टफोलियो उसमें कर रहे हैं। तो भाई यहाँ टेंशन वाली कोई बात ही नहीं है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ ना आपको लॉस वाली, लॉस तो होगा ही नहीं, हंड्रेड परसेंट की बात है। क्यों? जो आपका सेकंड पोर्टफोलियो है लॉन्ग टाइम वाला वो तो आपका कामयाब है ना। अगर बढ़ेगा, जीरो किलो होगा तो आप वहां से करोड़पति बनेंगे, लखपति बनेंगे, अरबपति बनेंगे, वो तो वहां से आप बन ही जाएंगे। यहां तो प्रॉफिट है, जो मिलता है लेते रहिए, बाय करते रहिए और प्रॉफिट लेते रहिए। भाई यही एक स्ट्रेटेजी सबसे अच्छा है, कम से कम जेब में पैसा तो आना चाहिए। तो वही मेरी कोशिश है कि आपकी जेब में पैसा आना चाहिए एनी how. तो मुझे लगता है baby doge को लेके आप जो भी शंकाएं थी तो भाई लड़िए मत, आपकी सारी प्रॉब्लम्स दूर हो गई होंगी। वेट एंड वॉच। और अभी चार एक्सचेंज बाकी हैं इनके अकॉर्डिंग जो इन्होंने लिखा है, तो देखते हैं और वो कौन-कौन से एक्सचेंज हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।